आज हम बनाएंगे गर्मा गर्म UP Style तहरी। ये तहरी की रेसिपी उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को बहुत पसंद आएगी। इसमें खूब सारी सब्जियाँ पड़ती हैं और जब आपका खाना बनाने का मन नहीं करे तो आप 10 मिनट में ये रेसिपी बना के खा सकते हैं। वीडियो को एंड तक देखिएगा, पसंद आए तो लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो चलिए बनाते हैं UP Style chawal ki tehari. तहरी बनाने के लिए हमने बासमती चावल लिया है। तो यहाँ पे ये देखिए, ये गिलास है जिससे कि हमने चावल पूरा एक गिलास भर के लिया है। तो चावल को हमने दो तीन पानी बहुत अच्छे से वॉश कर लिया है। इसके बाद हम इसको 20 मिनट के लिए सोक करके रख देंगे। इसी के साथ अब मैं आपको कुछ सब्जियां दिखा देती हूँ। तो मैंने यहाँ पे एक छोटी सी फूल गोभी है जिसको लिया है और उसको बड़े-बड़े टुकड़ों में काट लिया है। तो तहरी में सब्जियां जो भी पड़ती हैं थोड़ी मोटी-मोटी पड़ती हैं, तो सब्जियों को मैंने इस तरह से काट लिया है फूल गोभी को। इसी के साथ हमने दो कप फ्रेश मटर ली है, हरी मटर के दाने। आप चाहें तो इसकी जगह पे फ्रोज़न मटर भी ले सकते हैं। एक बड़ा आलू लिया है जिसको कि हमने इस तरह से बड़ा-बड़ा काट लिया है। तो बस सब्जियां आप मोटी-मोटी काटिएगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। प्रेशर कुकर को हमने गैस पे चढ़ा दिया है, गैस की फ्लेम लो है और हम तहरी बनाएंगे देसी घी में। तो चार चम्मच देसी घी मैंने प्रेशर कुकर में डाल दिया है। आप चाहे तो कोई भी कुकिंग ऑयल यूज़ कर सकते हैं। घी जैसे ही गर्म हो जाएगा हम एक चम्मच ज़ीरा डाल देंगे, तेज़पत्ता दो डाल देंगे। इसी के साथ हम इसमें तीन छोटी इलायची, दो बड़ी इलायची डाल देंगे और इसी के साथ हम इसमें डाल देंगे तीन से चार लौंग, दालचीनी का एक इंच का टुकड़ा और काली मिर्च वन फोर टेबल स्पून। बस खड़े मसाले हम इतने ही डालेंगे। बीस से तीस सेकंड हम इसको लो फ्लेम पे अच्छे से भून लेंगे घी में। और इसी के बाद दो मीडियम साइज़ की प्याज जिसको कि हमने लंबा लंबा पतला पतला काटा है वो डाल देंगे और तीन से चार हरी मिर्च ऐसे लंबी लंबी काट के डाल देंगे। तो लो टू मीडियम फ्लेम पे हमें प्याज को इन खड़े मसालों के साथ दो मिनट से तीन मिनट तक भूनना है। प्याज का कलर हमें बिल्कुल लाल करना है, तो बहुत अच्छे से हमें प्याज को भूनना है। तो यहाँ पे मैं आपको दिखाती हूँ कि हमें प्याज को कितना भूनना है। तो ये देखिए लगभग तीन मिनट हो गया और लो टू मीडियम फ्लेम पे हमने प्याज को इतना फ्राई कर दिया है। तो इसी टाइम पे हम इसमें एक चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट डाल देंगे। तो लहसुन अदरक के पेस्ट को भी हम लगभग दो मिनट तक भूनेंगे जिससे कि इसका कच्चापन निकल जाए। तो इसको भी हम लो टू मीडियम फ्लेम पे लगातार चलाते हुए भूनेंगे खूब अच्छे से। तो यहाँ पे लहसुन अदरक का पेस्ट बहुत अच्छे से भून गया है। अब हम इसमें सब्जियाँ डाल देंगे। हमने गोभी डाल दी है, आलू डाल दिया है और इसी के साथ हमने मटर के दाने डाल दिए हैं दो कप। तो इन सब्जियों को भी हम प्याज खड़े मसालों के साथ देसी घी में खूब अच्छे से दो मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पे फ्राई करेंगे। सब्जियों को अगर आप घी में मसालों के साथ ऐसे फ्राई करेंगे तो आपकी तहरी का स्वाद बहुत अच्छा आएगा। तो यहाँ पे हमने सब्जियों को बहुत अच्छे से फ्राई कर लिया है। लगभग दो मिनट हो चुका है सब्जियों को भूनते हुए। अब हम इसमें डाल देंगे वन फोर टेबल स्पून हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे और साथ ही में हम नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार। मसालों को भी हम सब्जियों के साथ अच्छे से मिला देंगे, अच्छे से भून देंगे एक मिनट तक के लिए। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे तीन से चार टमाटर। तो ये मैंने लंबे लंबे काट लिए हैं, टमाटर को भी अब हम इसमें काट के डाल देंगे। इन सारी चीज़ों के साथ हम टमाटर को खूब अच्छे से मिला देंगे। अब हम यहाँ पे टमाटर को इन सब्जियों के साथ ढक के दो से तीन मिनट के लिए लो फ्लेम पे कुक करेंगे। तो तीन मिनट बाद हम खोलते के देखते हैं कि टमाटर बहुत ज़्यादा तो हमें नहीं गलाना है, बस हल्का सा टमाटर सॉफ्ट हो जाए, हमें बस इतना ही टमाटर को गलाना है। तो बहुत अच्छे से गल गया है। अब हम इसमें सोक किया हुआ चावल डाल देंगे। चावल को भी अब हम इन सारी चीज़ों के साथ बहुत अच्छे से भून लेंगे एक से दो मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पे। तो चावल को जब आप भूनेंगे ना, तभी आपकी तहरी में वो लाजवाब स्वाद आएगा। तो इस स्टेप को आप बिल्कुल भी स्किप ना करें और मेरे कहने से ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आने वाली है हमारी UP Style तहरी। तो अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट करिए। यहाँ पे देखिए दो मिनट हो चुका है, मैंने लो टू मीडियम फ्लेम पे चावल को भी इन सब्जियों के साथ बहुत अच्छे से भून लिया है। तो अब हम इसमें हरी धनिया के पत्ते डाल देंगे, दो टेबल स्पून, आधा चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा गरम मसाला डाल देंगे और इन सारी चीज़ों को भी हम अच्छे से मिला देंगे। और जिस ग्लास की नाप से हमने एक ग्लास चावल लिया था, तो अब हम डेढ़ ग्लास पानी लेंगे। तो इसका मतलब एक ग्लास चावल में हमको डेढ़ ग्लास पानी डालना होता है। तो इस प्रोपोर्शन को आप ध्यान में रखिएगा। अब हम इसमें एक चम्मच नींबू का रस डाल देंगे, इससे आपकी तहरी बहुत खिली खिली बनेगी। तो बस इन सारी चीज़ों को मिला दिया, प्रेशर कुकर का ढक्कन लगा दिया और मीडियम फ्लेम पे हम दो सीटी आने तक का वेट करेंगे। तो यहाँ पे एक सीटी आ गई, इसी के साथ हमारी दूसरी सीटी भी आ गई। तो बस फटाक से हम गैस की फ्लेम को कर देंगे बंद और 10 मिनट के लिए हम प्रेशर कुकर को ऐसे ही छोड़ देंगे, जिससे कि इसका प्रेशर पूरा रिलीज़ हो जाएगा, तभी हम प्रेशर कुकर का ढक्कन खोलेंगे। तो चलिए देखते हैं हमारी तहरी कैसी बनी। तो ये देखिए, वाह क्या तहरी बनी है। गर्मा गर्म सर्दियों के मौसम में चावल और मटर, गोभी, आलू की तहरी बहुत ही लाजवाब लगती है। तो उम्मीद करती हूँ कि आप लोग को मेरी ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। तो ये देखिए चावल कितने खिले खिले बने हैं, सब्जियाँ भी बिल्कुल भी ओवर कुक नहीं हुई हैं क्योंकि हमने सब्जियों को मोटा मोटा काटा था। तो इन सारी चीज़ों को बहुत आहिस्ते हाथों से हम मिला देंगे जिससे कि सब्जी आराम से सब तरफ से बराबर से मिल जाए और इसको गर्मा गर्म हम प्लेट में सर्व करेंगे। तो कैसी लगी आपको मेरी ये रेसिपी? अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कर दीजिए और मेरे चैनल ashus cooking magic को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। हम फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी, एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए घर का बना हुआ खाना खाइए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और मेरा वीडियो देखते रहिए। Bye bye and take care.